नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि अगर हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि हम क्या करना है और क्या नहीं करना है तो हम संक्रमण को चरम पर पहुंचने से रोक सकते हैं। यदि हम सावधानी नहीं बरते तो संक्रमण को अपनी चरम पर पहुंचने से नहीं रोका जा सकता। लव अग्रवाल ने कहा कि देश के 216 जिलों में कोई मरीज नहीं मिला है। वहीं पिछले 28 दिनों में देश के 24 जिलों में भी कोई मरीज नहीं मिला है। हालांकि यह भी सत्य है कि पिछले 24 घंटा में तैंतीस सौ नब्बे मरीज सामने आए हैं, जो कि देश के लिए बुरी खबर है। उन्होंने कहा कि रेलवे के बावन सौ इकतीस कोच को सेंटर कोच में बदला जाएगा, जिससे कि मरीज को रखा जाए। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, रांची, धनबाद, खूंटी, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम सहित बोकारो जिला के कुछ भागों में आज मेघ गरज के साथ आंधी और वज्रपात के साथ ओला पड़ने की संभावना है। झारखंड के खूंटी, सरायकेला, जमशेदपुर के कुछ भागों में अगले दो से तीन घंटों के अंदर मेघ गरज के साथ वज्रपात की संभावना है। झारखंड राज्य में प्री मानसून शुरू हो चुका है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड के मजदूर जो लॉकडाउन में फंसे हैं उनके लिए कहा कि मजदूर धैर्य बनाए रखें। अधिक संख्या में ट्रेनों के परिचालन का प्रयास किया जा रहा है। प्रवासी को थोड़ा धीरज से काम लेना होगा, सभी को घर वापस लाया जाएगा। उन्होंने ट्वीट के माध्यम से कहा कि राज्य सरकार प्रवासियों को आश्वासन करना चाहती है कि कुछ समय लगेगा, लेकिन सभी को उसके घर वापस लाया जाएगा। जिस तरह आपदा में सभी ने धीरज रखा, उसी तरह थोड़ा और धैर्य बनाए रखें। झारखंड में 22 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें 20 गढ़वा जिला से और 2 कोडरमा जिला से हैं। झारखंड में संक्रमितों की संख्या 132 से बढ़कर एक सौ चौवन हो गई, जबकि बावन लोग स्वस्थ हुए और 3 की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनसठ हजार छह सौ उनचास है, जबकि सत्रह हजार आठ सौ चौरासी लोग ठीक हुए और उन्नीस सौ पचासी की मृत्यु हुई। प्राइवेट स्कूलों के साथ सरकार करे बैठक। खबरों के अनुसार विधायक बंधु तिर्की ने शिक्षा मंत्री को प्राइवेट स्कूलों के साथ बैठक कर उनकी परेशानी का रास्ता निकालने का सुझाव दिया है। बंधु तिर्की ने बताया कि स्कूलों को भी अपने शिक्षकों, कर्मचारियों को तनख्वाह देना होता है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि आम लोगों को कैसे राहत मिले और स्कूल को न्यूनतम जरूरत कैसे पूर्ति हो, इस पर विचार होनी चाहिए। हिंद पीढ़ी सील मुक्त को लेकर हुई बैठक। खबरों के अनुसार रांची के हिंद पीढ़ी को जल्द सील मुक्त करने को लेकर जिला प्रशासन व रांची पुलिस के पदाधिकारियों के साथ बैठक हुई। इस समिति के 14 सदस्यीय टीम ने विभिन्न समस्याओं को जिला प्रशासन के सामने रखा और अधिकारियों से पूछा कि हिंद पीढ़ी को कब सील मुक्त किया जाएगा।
कर्नाटक में सैकड़ों मजदूरों की भीड़ उमड़ी रेलवे स्टेशन पर। खबरों के अनुसार कर्नाटक के मैंगलोर रेलवे स्टेशन पर प्रवासी मजदूरों ने उमड़ पड़े और उन्होंने तत्काल अपने अपने राज्य भेजने की मांग की। मजदूरों को खबर था कि कर्नाटक सरकार उन्हें अपने राज्य भेजेगी, स्पेशल ट्रेन चलाएगी। मजदूर स्पेशल ट्रेन के चक्कर में डटे रहे। पुलिस की अपील के बावजूद भी उन्होंने वहां से जाने से इनकार कर दिया। झारखंड के 10 जिले जो संक्रमण मुक्त हैं। खबरों के अनुसार झारखंड में लगातार संक्रमण का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में आठ ऐसे भी जिले हैं जहां पर अभी तक कोई भी पॉजिटिव मरीज नहीं मिला है। संक्रमण फ्री जिलों में खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़, लातेहार, सरायकेला, खरसावां, चतरा और लोहरदगा सम्मिलित है। हजारीबाग जिला में तीन संक्रमण तथा गढ़वा जिला में भी तीन संक्रमण के मामले आए थे, लेकिन बेहतर देखभाल के कारण सभी ठीक होकर अपने घर चले गए। ऐसे में झारखंड के दस जिला संक्रमण फ्री हुए। बेंगलुरु से हटिया पहुंचे 1200 यात्री मजदूर। खबरों के अनुसार 8 मई 2020 को बेंगलुरु काटपाड़ी से श्रमिक स्पेशल ट्रेन हटिया स्टेशन पहुंची। इस स्पेशल ट्रेन में लगभग 1200 से ज़्यादा यात्री रांची पहुंचे। इस ट्रेन में प्रवासी मजदूर के साथ मरीज भी सम्मिलित थे। सभी यात्रियों को गुलाब का फूल देकर स्वागत किया गया। मरीजों की सुविधा के लिए रांची प्रशासन की ओर से एम्बुलेंस की भी व्यवस्था की गई थी। जैक ने कापी जांच पर नहीं लिया कोई फैसला। खबरों के अनुसार झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से मैट्रिक व इंटर कॉपी जांच प्रक्रिया शुरू करने पर अब तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। जैक के अध्यक्ष अरविंद कुमार सिंह ने कहा कि लॉकडाउन तीन में हमारे राज्य में कोई छूट नहीं है, जिसके कारण मूल्यांकन कार्य नहीं हो पा रहा है। उन्होंने कहा कि जांच प्रक्रिया अब तक शुरू हो सकता है, इसके बारे में फिलहाल कोई सूचना नहीं है। जैक की ओर से शारीरिक दूरी का पालन कराते हुए मूल्यांकन का प्रस्ताव है। एक कमरे में अधिकतम दस शिक्षक रहेंगे, जिसमें छः फीट की दूरी रहेगी। पैदल घर लौटने की चाह रखने वाले चौदह मजदूरों का ट्रेन की चपेट में आने से मौत। खबरों के अनुसार महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में कल सुबह एक दर्दनाक हादसा हुआ, जिसमें चौदह प्रवासी मजदूर की जान चली गई। सभी मजदूर रेल के पटरियों के किनारे चल रहे थे। जब वे चलते चलते थक गए तो उन्हें रेल की पटरियों पर ही सो गए। एक मालगाड़ी गुजरने से सभी उसकी चपेट में आ गए और उनकी मौत हो गई। इस हादसे पर महाराष्ट्र सरकार ने दुख जताते हुए सभी मृत मजदूरों के परिवारों को पाँच पाँच लाख रुपए देने की घोषणा की है। पलामू जिला के बेतला पार्क में दो जंगली भैंसों की मौत के बाद जांच का मिला आदेश। खबरों के अनुसार एक के बाद एक लगातार दो भैंसों के मौत होने के बाद विभाग गंभीर है। पदाधिकारियों ने स्थल का भ्रमण कर महत्वपूर्ण बैठक किया और यह जानने का प्रयास किया कि मौत का कारण संक्रमण है या कुछ और। दोनों का सैंपल जांच के लिए भेजा गया है। फिलहाल जलाशयों को सैनिटाइज करने का निर्देश दिया गया है।
मजदूरों ने कर्नाटक में घर जाने को किया पोस्टर अभियान। खबरों के अनुसार झारखंड के प्रवासी मजदूर कर्नाटक के बेंगलुरु में एक पोस्टर अभियान शुरू किया है। मजदूरों ने सरकार से अपील की है कि उन्हें घर लौटने में मदद करे। मजदूरों के साथ छोटे छोटे बच्चों ने भी पोस्टर लेकर मांग किया। पोस्टर पर लिखा है कि बस अब हमें घर जाना है और कर्नाटक सरकार ट्रेन सर्विस चालू करे। पान मसाला पर पूरी तरह से लगा बैन। खबरों के अनुसार झारखंड में पान मसाला की बिक्री और उपयोगिता को एक साल के लिए पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। एक टेस्ट में ग्यारह प्रमुख ब्रांड के पान मसालों में मैग्नीशियम कार्बोनेट पाया गया, जिससे यह निर्णय लिया गया है। मुख्य सचिव की अध्यक्ष के उच्च स्तरीय बैठक में निर्णय लिया गया कि बिमल, पान पराग, बहार, मधु, पान पराग प्रीमियम, रजनीगंधा, शिखर, दिलरुबा, राजनिवास, सोहरत, मुसाफिर पर प्रतिबंध रहेगा। गढ़वा जिला बना संक्रमण मुक्त। खबरों के अनुसार गढ़वा जिला संक्रमण मुक्त हो गया है। सभी तीन संक्रमित पॉजिटिव मरीजों की जांच रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है, जिसके बाद गढ़वा के civil surgeon doctor N K Rajak ने गढ़वा को संक्रमण मुक्त घोषित किया। उन्होंने कहा कि बाहर से मजदूर आ रहे हैं, सतर्क रहना होगा, सभी की गंभीरता से स्क्रीनिंग करनी होगी और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। गढ़वा जिला से मिले 20 पॉजिटिव मरीज। खबरों के अनुसार गढ़वा जिला जैसे ही संक्रमण मुक्त हुआ कि एक बार फिर गढ़वा जिला पर संक्रमण का काला साया पड़ चुका। शुक्रवार के आए जांच रिपोर्ट के अनुसार गढ़वा से 20 नए संक्रमितों का मामला आया है। ये सभी मजदूर सूरत सहित अन्य राज्यों से लौटे हैं, जो भवनाथपुर, मेराल, मझिआंव सहित गढ़वा जिला के विभिन्न प्रखंडों के मजदूर हैं। प्रवासी मजदूरों के लिए कांग्रेस द्वारा विशेष ट्रेन का आग्रह। खबरों के अनुसार कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा कि प्रवासी मजदूरों की वापसी को लेकर पार्टी की ओर से रेलवे मंत्रालय से विशेष ट्रेन देने का आग्रह किया गया है। हम आपको बताते चले कि पार्टी की ओर से प्रवासी मजदूर का निबंधन कार्य भी कराया जा रहा है। कोडरमा जिले से दो नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। कोडरमा जिले के एक डोमचांच व दूसरा मरीज तिलैया डैम का है। दोनों व्यक्ति एक वाराणसी और एक सूरत से लौट कर आए हैं। ऐसे में कोडरमा के लिए अच्छी खबर नहीं है। पाँच लाख प्रवासी मजदूरों ने घर वापसी का कराया पंजीकरण। खबरों के अनुसार लॉकडाउन में फंसे पाँच लाख मजदूर झारखंड आने के लिए अपना पंजीकरण कराए हैं। अनुमान है कि साढ़े नौ लाख मजदूर राज्य से बाहर फंसे हुए हैं। सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन कराने वाले महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु और दिल्ली के फंसे मजदूर हैं। हम आपको बताते चले कि यदि आप दूसरे राज्यों में फंसे हैं और झारखंड वापस आना चाहते हैं तो पंजीकरण कराना अवश्य है। पंजीकरण के लिए आप झारखंड प्रवासी डॉट इन पर रजिस्ट्रेशन करें। बोकारो जिला हुआ संक्रमण मुक्त। खबरों के अनुसार बोकारो जिला के सभी नौ मरीज का रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद उसे अस्पताल से छुट्टी दे दिया गया है। ऐसे में बोकारो जिला फिलहाल संक्रमण मुक्त है। हम आपको बता दें कि बोकारो से एक संक्रमित मरीज की मृत्यु भी हुई है।
विदेशों में फंसे भारतीयों का रेस्क्यू शुरू। खबरों के अनुसार विदेश में फंसे भारतीयों को अपने देश वापस लाने का काम शुरू कर दिया गया है। बीते दिन दुबई और अबू धाबी से तीन लोग केरल लाए गए। शिक्षा मंत्री ने कहा, हर बच्चे पर चार हजार खर्च, फिर भी बच्चे निजी स्कूल क्यों पसंद करते हैं? खबरों के अनुसार एक सवाल में शिक्षा मंत्री ने सभी झारखंड के जनता से पूछा है कि सरकार यदि सभी बच्चे पर चार हजार प्रति माह खर्च कर रही है, फिर भी बच्चे सरकारी स्कूल के जगह निजी स्कूल क्यों जाते हैं? हमारे स्कूल में बेहतर पढ़ाई क्यों नहीं होती है? सरायकेला के मजदूरों को न्यूनतम सौ दिनों का काम की गारंटी। खबरों के अनुसार सरायकेला विधायक दशरथ गगई ने कहा कि प्रवासी मजदूर के घर वापसी के उपरांत उन्हें रोजगार उपलब्ध कराने का उद्देश्य से झारखंड सरकार तीन योजनाओं जल्द शुरू करने वाली है। सभी छत्तीस लाख परिवारों को न्यूनतम सौ दिनों की रोजगार की गारंटी मिलेगी। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई में फंसे मजदूर नहीं लौट पा रहे संसद। खबरों के अनुसार गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे ने कहा कि दिल्ली, मुंबई और चेन्नई में झारखंड के सबसे ज़्यादा मजदूर हैं, जो कि सैकड़ों के संख्या में हैं, जिन्हें झारखंड आने की अनुमति मिल गई है, लेकिन इनको वापस लाने की कोई पहल नहीं है। मैंने सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन फाइल पड़ी रही। मजदूर बेचैन है, उन्हें जल्द वापस लाया जाए। मजदूरों के नाम छोटा संदेश। वैसे मजदूर जो झारखंड वापस आना चाहते हैं वे पंजीकरण अवश्य कराएं। साथ ही फर्जी साइट और ऐप से बचें। अपने निजी जानकारी किसी को ना दे। पंजीकरण होने के बाद एसएमएस मिलने का इंतजार करें। सरकार आपको जल्द वापस झारखंड लाएगी। परेशान ना हो, धैर्य बनाए रहें। हर संभव मदद की जा रही है। पंजीकरण का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप झारखंड प्रवासी डॉट इन पर पंजीकरण कर सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें।